आज मैं आप सभी को दो लवंग से लाइव शक्तिशाली, महाशक्तिशाली स्त्री VASHIKARAN टोटका बतलाऊँगा, जिससे कि कोई स्त्री भी किसी पुरुष को अपने वश में कर सकती है और पुरुष भी किसी स्त्री को अपने वश में कर सकता है, चाहे वो स्त्री आपके अगल-बगल में हो या दूर कहीं बैठी हो। यदि आपके अगल-बगल में है तो आपको कुछ ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, और यदि दूर है तो सिर्फ आपका उसको क्या करना, उसका फ़ोटो आपको चाहिए। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, उसका एक फ़ोटो चाहिए और क्या करना है, इस टोटका को शुरू कर देना है। कैसे क्या करना है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और जहाँ भी दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। और साथ में मैं बता दूं आप सभी को कि ये बहुत ही पावरफुल है, इसका गलत प्रयोग आप कभी भी नहीं कीजिएगा। इससे क्या होगा कि स्त्री इतना बेचैन हो जाए कि आपसे शादी करने के लिए रेडी हो जाएगी, खुद आपको शादी करने के लिए बोलेगी, खुद चलकर आपके पास में आएगी। वो बेचैन हो जाएगी, रात दिन आप ही के बारे में सोचेगी, खुद आपके पास कॉल करेगी, कहीं ना कहीं से नंबर लेकर आपकी, ठीक है। तो आइए बतलाते हैं क्या करना है। सबसे पहले आपको शुक्रवार के दिन या मंगलवार के दिन दो लवंग लेना है, ठीक है। सबसे पहले मैं बता दूं कि यदि लड़की अगल-बगल में है आपके, उसके लिए बता रहा हूँ, फिर बाद में बताऊंगा कि यदि आपसे दूर है लड़की तो क्या करना। वीडियो को देखते रहिए, ठीक है। यदि अगल-बगल में कोई लड़की है, उसको वश में करना चाहते हैं, शादीशुदा महिला है उसको वश में करना चाहते हैं, या पुरुष है उसको वश में करना चाहते हैं, तो आपको दो लवंग लेना है, ठीक है। दो लवंग ले लेना है और उसके शरीर से इस दोनों लवंग को क्या करना है, एक बार स्पर्श कर देना है। हाथ में इस प्रकार से ले लें और बस देखिए कि रास्ते में आ रही जा रही, किसी भी तरह से उसके शरीर पे फेंक दे, गिर जाएगा। उसके बाद में फिर दोबारा इस लवंग को उठा लेना है। उठा लेने के बाद में आपको क्या करना है, घर पे आना है, शांत जगह पे बैठ जाना है, पूर्व दिशा की ओर घूम करके बैठना है, पांच अगरबत्ती जलाना है। पांच अगरबत्ती जला लेने के बाद में आपको क्या करना है, आपको इस मंत्र का प्रयोग करना है। पाँच सौ इक्यावन बार इस मंत्र का प्रयोग करना है। और कौन सा मंत्र है, ध्यान से देखिएगा। मंत्र इस प्रकार से ध्यान से देखिएगा। ओम चंड चामुंडाय काल भैरवाय अमुकी में वशम कुरु कुरु स्वाहा। यहाँ पे अमुक जो है, यहाँ पे उस लड़की का नाम देंगे या उस पुरुष का नाम देंगे जिसका आप VASHIKARAN करना चाहते हैं, जिसको अपने वश में करना चाहते हैं। पाँच सौ इक्यावन बार इस मंत्र को पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे, इस प्रकार से दोनों के फूल को मिलाते हुए पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा।
जब मंत्र पाँच सौ इक्यावन बार हो जाए, इस दोनों लवंग को अपने सर से सात बार घुमाना है और पैर से होते हुए उतार देना है। उतार देने के बाद में आपको क्या करना है, अपने तकिए के नीचे रख करके इसको सो जाना है दोनों लवंग को। जैसे ही तकिए के नीचे रख करके सो जाइएगा, अगले दिन उठिएगा, अगले दिन उठिएगा, उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। दोनों लवंग को लीजिएगा और इसी मंत्र का सात बार प्रयोग कर इसको सटा देना है इस प्रकार से, और इसी मंत्र का प्रयोग आपको सात बार करना है। सात बार कर लेने के बाद में क्या करना है, इसको हटाना है, इस प्रकार से छोड़ना है, ठीक है ना, इस प्रकार से छोड़ना है। यदि दोनों लवंग आपस में सट जाएगा, नहीं छोड़ेगा, सट जाएगा, तो समझिएगा कि आपका वशीकरण हो गया। सिर्फ एक घंटे में वो लड़की आपके पास चलकर खुद आएगी। यदि नहीं सटा तो समझिएगा कि वो स्त्री आपके वश में नहीं हुई, क्योंकि उस स्त्री के ऊपर किसी ने जादू टोना पहले से कर दिया है, ठीक है। यदि आपसे दूर है स्त्री या पुरुष तो उसको कैसे वश में करेंगे, उसका फोटो चाहिए, उसके फोटो से स्पर्श करेंगे इस दोनों लवंग को। उसका नाम आपको इक्कीस बार लेना है, उसके फोटो से क्या करना है, इसको सात बार घुमाना है। तब जाकर मैंने जैसे बताया है इसको सटा करके क्या करना है, आपको मंत्र को सिद्ध करना है पाँच सौ इक्यावन बार उसका नाम लेते हुए। उसके बाद में आपको तकिए के नीचे रखना है, जैसे जैसे हमने बता दी वैसे करना है। जहाँ भी दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटे को दबा दीजिए, ताकि हम जितना भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिए, यदि कोई किसी भी प्रकार की घरेलू समस्या हो, वशीकरण की समस्या हो, तो नीचे हमारे ऑफिशियल नंबर पर ज़रूर कॉल कीजिएगा। चौरानवे से नंबर है मेरा, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, वहाँ पे कॉल कीजिएगा।